वरी की कहानी, सालों पेले भन्या राज्यों में कर्न राजा का सासन चलता था, राजा का दिल बहुत साब था, वो हर तेहार के दिन लोगों को दान देते थे, इस साल भी एक तेहार के अफसर पर राज महल में दान लेने वालों की भीड लग गई, राजा ने सब को भर भर कर दान दिया अंत में कमर को जुकाते हुए एक मैला राजा के पास दान लेने के लिए पहुंचे लेकिन तब तक राजा के पास दान देने के लिए कुछ भी नहीं बचा राजा ने तुरंत अपने गले से हीरे का हार निकल कर उस मैला को दे दिया वो मैला राजा के सिर्फर पुत्र की कमी है भगवान ने मुझे सब कुछ दिया लेकिन पुत्र सूख पता नहीं क्यों नहीं दिया तभी राजा के गुद में आकर एक आम गीरा राजा इधर उधर देखने लेगे उनके मन में आया कि आ अखिर या आम मेरे गुद में किसे आया तभी कुछ दिर बाद उन्हें बहुत सारे परियां दिक उन सबी परियां में से एक निले आंखे बाली परी राजा के सामने आई और बोलने लगी कि इस आम को अपने पतिनी को देना ये आम तुम्हें पुत्र देगा राजा ने दुखी मन से निले आँखो भाली परी को पूछा क्या इसका कोई उपआई नहीं है दोस्तों उसके बाद क्या हुआ क्या परी ने राजा को कोई उपआई बताया या फिर एक विस साल के बाद राजा का बेटा मर गया इसका पार्ट टू देखने के लिए चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को औल पे सिलेक्ट जरू करेना